हेलो फ्रेंड्स, Cbse board के छात्र अगर आप 2021 में बोर्ड एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपके लिए बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। दसवीं बारहवीं के जो छात्र हैं 2021 में बोर्ड एग्जाम देने वाले छात्रों के लिए सभी के लिए अच्छी खबर आ रही है, यानी कि दो बड़ी अपडेट यानी दो गुड न्यूज होने वाला है Cbse बोर्ड के सभी छात्रों के लिए। हाल ही में Cbse बोर्ड ने ऑनलाइन एग्जाम को लेकर जो मना किया, उसके बाद छात्रों का जो विरोध है वो लगातार जारी है। छात्रों इससे नॉट एक्सेप्टेबल है। उनका कहना है कि Cbse बोर्ड के जो फैसले हैं वो हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं होंगे इस दौरान जब हमारी पढ़ाइयाँ नहीं हो पाई है। इसी बीच एक और मेथड यानी कि सबसे बड़ी जो छात्रों की राय थी कि students unable to do practical classes, यानी कि स्टूडेंट्स यानी Cbse बोर्ड ने कहा है कि जो स्टूडेंट्स जो है अगर वो प्रैक्टिकल एग्जाम के लिए वो पूरी तरीके से तैयार नहीं होंगे तो उनके लिए अल्टरनेटिव मेथड निकाला जाएगा। Cbse बोर्ड ने हाल ही में सबसे बड़ी अपडेट दी है जिसको लेकर उन छात्रों के लिए एक अच्छी खबर हो जाएगी जिनका ये कहना था कि प्रैक्टिकल एग्जाम्स हमारी पूरी साल नहीं हुई है। यानी कि प्रैक्टिकल क्लासेस की बात करें तो आपका प्रैक्टिकल जो एग्जाम्स होते थे यूजुअली आपके जनवरी से फरवरी के बीच में करा लिया जाता था, लेकिन काफी सारे छात्रों की बात करें तो मार्च के बाद स्कूलें बंद हैं, क्लासेस यहाँ तक कि क्लासेस में भी क्वेश्चन मार्क है कि क्लासेस उनकी किस तरीके से हुई है, तैयारियां किस तरीके से हुई है, ऑनलाइन पढ़ाइयों को लेकर क्वेश्चन मार्क है। तो वहीं प्रैक्टिकल एग्जाम्स को लेकर छात्रों का कहना था कि हमारी कोई भी क्लासेस नहीं हुई है, तो ऐसे में प्रैक्टिकल एग्जाम्स हम नहीं दे पाएंगे या हम प्रैक्टिकल एग्जाम में अगर बैठे भी तो हम क्या लिखेंगे। तो इसको लेकर Cbse बोर्ड ने कहा है अल्टरनेटिव मेथड आपके लिए निकाला जाएगा दसवीं बारहवीं के सभी छात्रों के लिए। इसी बीच एक और सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है एग्जाम को लेकर। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहली अपडेट, सबसे बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। अभी तक जो तमाम आपके एग्जाम्स को लेकर जो छात्रों को लगातार सवाल कर रहे थे कि Cbse बोर्ड जो है आपके एग्जाम पर लेकर साइलेंट क्यों है, Cbse बोर्ड एग्जाम को कराने के बीच में एग्जाम की डेट को लेकर क्यों नहीं बोल रही है, Cbse बोर्ड फाइनली क्यों नहीं बोल रही है। इसको लेकर जो बड़ी अपडेट आ रही है कि Cbse बोर्ड जो साइलेंट है उसका कारण मेन ये है कि Cbse बोर्ड के एग्जाम को जो फैसले हैं अब गवर्नमेंट करेगी, यानी कि सरकार करेगी, यानी कि एजुकेशन मिनिस्टर जी कर सकते हैं। इसी को लेकर जो बड़ी एक्सेप्टेशन ये लगाई जा रही है कि विल गवर्नमेंट एक्सटेंड, यानी कि गवर्नमेंट जो है क्लास टेंथ ट्वेल्थ के एग्जाम्स को क्या थ्री मंथ के लिए एक्सटेंड करेगी। इसको लेकर जो क्या होंगे, इसको लेकर जो फैसले हैं अब पूरी तरीके से जो बात करें आपके एग्जाम को लेकर जो पूरे पूरे फैसले हैं वो दस दिसंबर पर टिक गए हैं। मैं आपको पूरी कंफर्म करूंगा कि किस तरीके से दस दिसंबर को जो बड़े फैसले होंगे Cbse बोर्ड को, लेकिन उससे पहले
फ्रेंड्स अगर आप भी NTSE की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy present कर रहा है आपके लिए motivational classes class ninth and tenth के सभी स्टूडेंट्स के लिए, जो यूनिक NTSE की मोटिवेशनल क्लासेस जो है Unacademy प्रोवाइड करा रहा है। यहाँ पे आपको देश भर के top educator जो हैं आपको हेल्प करेंगे NTSE के लिए, आपको गाइड करेंगे NTSE की तैयारियों के लिए। तो top educators आपकी मोटिवेशनल क्लासेस आपको यहाँ पे अटेंड कर रहे हैं। इसका जो लाइव सेशन है ये आपका स्टार्ट होगा, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो पाँच दिसंबर का जो लाइव सेशन है इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। मोटिवेशनल क्लासेस जो होगा class ninth and twelfth students के लिए हो रहा है, क्लास नाइन्थ से टेंथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे देश भर के top educators आपको गाइड करेंगे NTSE की कंप्लीट तैयारी के लिए। तो मोटिवेशनल क्लासेस का जो लिंक है मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहां से एक बार जरूर से जरूर इस मोटिवेशनल क्लासेस को अटेंड करिए अगर आप NTSE की तैयारी करना चाहते हैं। वही NTSE की और आपको कंप्लीट तैयारी करनी है तो आपको एक सब्सक्रिप्शन लेना होगा और कई सारे बेनिफिट्स मिलेंगे, जैसे डेली लाइव क्लासेस आपको मिलेंगे, लाइव टेस्ट एंड quizzes आपको देखने मिलेंगे, कोर्स स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा और लिमिटेड एक्सेस, यानी काफ़ी कुछ आपको Unacademy प्रोवाइड करा रहा है उन छात्रों के लिए जो NTSE की तैयारी करना चाहते हैं। तो इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप वहाँ से एक बार जरूर से जरूर इसको विजिट करिए और मोटिवेशनल क्लासेस को हर एक नाइन्थ एंड टेंथ स्टूडेंट्स को लेना चाहिए।
तो देखिए 10 दिसंबर को कहा यह जा रहा है, जैसे कि लास्ट ईयर की बात करें 2020 का जो बोर्ड एग्जाम्स आपके पोस्टपोन्ड हुए थे Cbse बोर्ड ने नहीं किए थे, यानी कि उसके जो फैसले थे गवर्नमेंट ने किए थे, केंद्र सरकार ने उसके फैसले किए थे कि उसके बाद ही Cbse बोर्ड ने सर्कुलर दिया था, उसके बाद आपके बोर्ड एग्जाम को पोस्टपोन किया गया था। लेकिन 2021 बोर्ड एग्जाम्स की बात करें तो इसकी भी 10 तारीख, यानी कि पूरी तरीके से Cbse बोर्ड इसलिए भी साइलेंट है क्योंकि जो मेन फैसले हैं वो गवर्नमेंट ही करेगी। अगर गवर्नमेंट का जो भी फैसला होगा वो आखिरी फैसला मान के Cbse बोर्ड उसको मानेगी और Cbse बोर्ड उसी के अकॉर्डिंग अपनी बोर्ड की तैयारियां भी करेगी। लेकिन जो फैसले होंगे 10 दिसंबर को सबसे बड़े तमाम एक्सेप्शंस लगाए जा रहे हैं मीडिया द्वारा, तो आपके 10 दिसंबर को सबसे बड़े फैसले हो सकते हैं। तो ऐसे में छात्रों को ये कहा जा रहा है कि आप एग्जाम्स को लेकर ज़्यादा से ज़्यादा अपने सजेशंस को भेजिए, मई में एग्जाम्स कराने के लिए अपील करिए, क्योंकि वही वो डेट्स होने वाली है जिसके दौरान आपकी सबसे बड़ी फैसले होगी। तो ये दो बड़ी छात्र यानी कि एग्जाम्स को डिले करने को लेकर जो दो बड़ी गुड न्यूज आ रही है जो छात्रों को लेकर 10 दिसंबर को आपका आखिरी फैसला हो सकता है दसवीं बारहवीं छात्रों के लिए। वहीं हम बात करें आपके पहली गुड न्यूज मैंने दी है प्रैक्टिकल एग्जाम को लेकर। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से और वीडियोस पाने के लिए चैनल को पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वहीं वीडियो चलेगी तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक। जय हिंद।